नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Silver की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन पे Silver का चार्ट है पंद्रह मिनट का, Silver USD की पाँच मिनट का चार्ट है और इसमें किस तरीके की मूवमेंट रही है अभी पिछले फ्राइडे के सेशन में, उसको लेकर हम बात करेंगे। और फिर ये चीज़ हम ऑब्जर्व करने की कोशिश करेंगे कि क्या लेवल्स पे सपोर्ट या रेजिस्टेंस रह सकता है और उसको देखकर हमें हमारा क्या एक व्यू पॉइंट है आगे आने वाले जो ट्रेडिंग सेशंस हैं उसमें सेलिंग या बाइंग कौन सा ट्रेड हमारे लिए ज़्यादा प्रॉफिटेबल रह सकता है और क्या किस तरीके का हमारा एक ट्रेडिंग पैटर्न होना चाहिए, हमारी क्या Trading Strategy होनी चाहिए। तो इन चीज़ों को लेकर हम बात करेंगे। आइए शुरू करते हैं दोस्तों। पर आगे बढ़ने से पहले मैं एक चीज़ और आपको बताना चाहता हूँ कि आपको अगर मुझसे कनेक्ट करना है आ, किसी एक मीडियम के थ्रू तो आप Telegram पर मुझे आप Market Report ज़ीरो एट पे फाइंड आउट कर सकते हैं। वो मेरा Telegram पर आईडी है Market Report ज़ीरो एट। आप मुझे वहाँ पर मैसेज कर सकते हैं। किसी चीज़ में अगर आपको कुछ लेवल्स अगर आपको पता करने हैं तो वो जो भी बेस्ट पॉसिबल लेवल होगा या बेस्ट पॉसिबल आपके लिए कोई एक तरीका रह सकता है। देखिए, सिर्फ एक चीज़ में मैं थोड़ा पहले से ही मैं माफ़ी चाहूँगा। कुछ ट्रेडर्स मुझसे इस तरीके का पूछते हैं कि हमारी बाइंग की पोजीशन चल रही है और अब मार्केट काफ़ी ज़्यादा क्रैश हो चुका है, तो अब हमें क्या करना चाहिए। ऑब्वियसली निकल जाना चाहिए, उसमें तो कोई सेकंड थॉट आपका होना ही नहीं चाहिए कि आपको क्या करना चाहिए। आपकी अगर पोजीशन लॉस में चल रही है कंटिन्यूसली तो आपको निकल जाना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा या तो आप कुछ एक टर्न देख रहे हो तो आप मुझसे पूछिए कि कि क्या अब थोड़े से चांसेस हैं ऊपर जाने के या क्या हो सकता है। अगर आप कंटिन्यूसली कोई मार्केट अगर आपको डाउन साइड में लग रहा है, इसका मैं एक छोटा सा एग्जांपल दे देता हूँ। देखिए, आगे बढ़ने से पहले यहाँ से ये कोई भी एक रैंडम मैंने एक टाइम फ्रेम खोल लिया है, यहाँ तक मार्केट गया। मान लीजिए आपने Silver यहाँ पर ख़रीद ली, यहाँ से मार्केट नीचे जा रहा है, नीचे आ रहा है, नीचे आ रहा है, नीचे आ रहा है, यहाँ तक आ गया। आप यहाँ अगर मुझसे पूछेंगे कि अब मुझे क्या करना चाहिए, ऑब्वियसली निकल जाना चाहिए, कोई सेकंड थॉट ही नहीं है। और यहाँ क्या आप मुझसे यहाँ भी पूछेंगे ना तो भी मैं आपको यही कहूँगा आपको निकल जाना चाहिए, एग्जिट करना चाहिए। मार्केट में जब एक बाउंस आना शुरू होगा ऊपर की तरफ तो क्या ब्रेकआउट लेवल होगा, किस लेवल के बाद आपको बाइंग करनी है, उस पर हम डिस्कस कर सकते हैं। पर अगर एक कंटिन्यूसली मार्केट अगर आपके अगेंस्ट जा रहा है, अगर दूसरा एक हम ओपिनियन ले लेते हैं कि आपने Silver सेल कर दिए, यहाँ से मार्केट बढ़ना शुरू कर दिया, यहाँ तक आ गया, आप मुझसे पूछेंगे कि क्या करना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम मैं आपको ये बता सकता हूँ कि या तो आप स्टॉप लॉस यहाँ पर लगा लीजिए या फिर आप करंट प्राइस पे एग्जिट कर जाइए। इससे ज़्यादा मैं आपको कुछ नहीं बता सकता।
आप किस तरीके का आंसर मुझसे एक्सपेक्ट करते हैं वो आप एक बार को सोचिए कि मैं क्या जवाब दे सकता हूँ। अगर मैं आपको यहाँ पर होल्डिंग के लिए कहता हूँ तो वो मेरा ही एक कहना आपके लिए गलत होगा, वो चीज़ मैं आपको फिर गलत राय दे रहा हूँ। मार्केट में करेक्शन है, ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम मैं आपको कोई स्टॉप लॉस लेवल लेवल बता सकता हूँ कि आप ये स्टॉप लॉस लगा लीजिए। यहाँ पर थोड़ा सा एक सपोर्ट लेवल है, चांसेस थोड़े से ऐसे हो सकते हैं कि शायद बाउंस आने की कोशिश हो जाए Silver में, और अगर वो भी ब्रेक हो जाता है तो आप वहाँ पर ज़रूर एग्जिट कीजिए, फिर बाद का देखेंगे, फ्रेश एक ट्रेड लेने की कोशिश करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो ये मैं उनके लिए बता रहा हूँ जो किसी ट्रेड में फंसे हुए हैं। सबसे पहले आप ये कोशिश कीजिए कि आप ट्रेड से निकलिए, आप फ्रेश पोजीशन के लिए क्या आप एक स्ट्रेटेजी होनी चाहिए उसको लेकर आप मुझसे डिस्कस करें। ठीक है, आइए अब हम एक घंटे के, ओ सॉरी, पाँच मिनट के चार्ट पे हम डिस्कस करते हैं किस तरीके का ट्रेंड हमने पिछले फ्राइडे के सेशन में देखा है Silver में। ये देखिए, मार्केट यहाँ कहीं ओपन हुआ था, एक थोड़ी सी अपसाइड, यहाँ से फिर करेक्शन, फिर करेक्शन, थोड़ा सा बाउंस आने की कोशिश हुई, यहाँ से ऊपर की साइड में मार्केट जाता रहा। आ, मार्केट में बहुत ही एक छोटी रेंज थी ट्रेडिंग की, कोई मूवमेंट नहीं थी, कोई बहुत ज़्यादा रेंज नहीं थी ट्रेडिंग की, पर एंड होने से थोड़ा सा पहले लगभग 10 बजे के आसपास इसमें एक करेक्शन आनी शुरू हुई और मार्केट ने एक नया लो लगाया और फिर वहाँ से थोड़ा सा हमने एक एक सपोर्ट मिलते हुए देखा और मार्केट फाइनली 26.74 पे आके क्लोज हो गया। तो इस तरीके का एक व्यू देखा हमने Silver यूएसडी के चार्ट में। ठीक है, अब थोड़ा सा हम व्यू बढ़ाते हैं, अपना टाइम फ्रेम बढ़ाते हैं, 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे देखते हैं। यहाँ दोस्तों, यहाँ हम देखेंगे कि इस तरीके का एक ट्रेंड चल रहा था, ऊपर में लेवल्स लगे, पर वहाँ से एक करेक्शन जो है वो कंटिन्यू है, कहीं पर एक अपसाइड नहीं देख रहे आप। ये देखिए इस तरीके से कंटिन्यूसली एक डाउन ट्रेंड है। यहाँ पर थोड़ा सा एक सपोर्ट ज़रूर मिला है, पर मार्केट में करेक्शन भी कंटिन्यू है। यहाँ के बाद फिर ये लास्ट इस सपोर्ट लेवल पे आके मार्केट क्लोज हो गया। और थोड़ा सा टाइम फ्रेम बढ़ाते हैं, एक घंटे की तरफ चलते हैं। ये चीज़ें मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ, आपको अलग अलग टाइम फ्रेम पे ये समझ में आ जाए कि ट्रेंड किस तरीके का है। यहाँ से देख रहे हैं हम एक डाउन ट्रेंड कंटिन्यू है, उसके बाद ये एक रेंज रही है, यहाँ नीचे गया था मार्केट पर नीचे सस्टेन नहीं किया, वापस ऊपर आकर ऊपर की साइड में मार्केट चला गया और फिर से ये इन्हीं लेवल्स के आसपास रेंज जो है वो इसकी यही रही है। ये देखिए इसी रेंज में ट्रेड कर रहा है, ना नीचे होल्ड किया ना ऊपर होल्ड किया। Silver की यही रेंज है, ट्रेडिंग रेंज जिसमें ये अभी ट्रेड चल रहा है।
ठीक है, और थोड़ा सा टाइम फ्रेम बढ़ाते हैं चार घंटे की तरफ। यहाँ पर हमारा व्यू थोड़ा सा अलग हो जाता है। डाउन साइड अप साइड आने की कोशिश हुई और फिर ये कर्व इस तरीके का बन रहा था, ऊपर में ये लेवल टच किए पर इस लेवल को सरपास नहीं किया। यहाँ से हमने एक डाउन साइड आते हुए देखी, यहाँ पर भी कर्व इस तरीके का बन रहा था पर इसने ऊपर के लेवल्स पे होल्ड नहीं किया और मार्केट अभी करंटली 26.74 पे ट्रेड कर रहा है। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं डेली चार्ट्स की तरफ, यहाँ हम समझने की कोशिश करेंगे। देखिए दोस्तों, यहाँ से पेंडेमिक के टाइम से ये इसमें एक जो अपसाइड रन है वो कंटिन्यू है, पर इस हाई के बाद ये वाला हाई जो लगा था इसके बाद से अभी तक एक फ्रेश कोशिश इसने कुछ नहीं करी कि इस ट्रेंड लाइन को भी टेस्ट कर सके। उससे भी बहुत नीचे का भी फ़िलहाल ये वाला हाई लगा है और यहाँ से भी मार्केट एक करेक्शन मोड में हमें नज़र आ रहा है। तो अब हम बात करते हैं कि कौन से लेवल हैं जो हमारे लिए रेजिस्टेंस या सपोर्ट के तरीके से काम कर सकते हैं और उनको लेकर क्या हमारा व्यू पॉइंट बन रहा है। ठीक है दोस्तों, अब देखिए ये यहाँ पर आप पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे एक चीज़ देखेंगे कि मार्केट में एक जो ट्रेंड था वो थोड़ा सा ऊपर जाने की कोशिश कर रहा था, पर जैसे ही क्लोजिंग से थोड़ा सा पहले मार्केट में एक करेक्शन आनी शुरू हो गई और उस करेक्शन में अपने लोएस्ट पॉइंट से ज़रा सा ऊपर आकर इसने अपने आप को होल्ड करने की कोशिश करी और मार्केट जो था वो 26.74 पे क्लोज हो गया। ये हमें देखने को मिला फ्राइडे के सेशन में। अब यहाँ पर एक चीज़ आप देख रहे हैं कि ये हाई, ये हाई और इसके बाद यहाँ से ही अगर ये टर्न नीचे की तरफ आना शुरू होता है तो कहीं ना कहीं हम ये चीज़ देखेंगे कि ये लोअर हाइज का जो सिलसिला है वो कंटिन्यू रह सकता है नीचे के तरफ में। देखिए मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ, सिल्वर ऑलरेडी बियरिश जोन में एंटर कर चुकी है और एंटर इसने फ्राइडे को नहीं किया, एंटर इसने थर्सडे को कर लिया था। फ्राइडे को सिर्फ इसने अपने आप को होल्ड करने की कोशिश करी है इन लेवल्स पे, इसने कंसोलिडेट किया इन लेवल्स पे। तो जब एक थ्योरी में और, और आपको बताता हूँ इस मार्केट की, कोई भी आप ट्रेंड ले लीजिए, अप ट्रेंड आता है, उसमें अगर मार्केट काफ़ी टाइम कहीं पर होल्ड करता है अपने आप को, और ये जिस तरीके से भी हो सकता है, ये थोड़ा सा नीचे आकर हो सकता है, ऊपर की तरफ जा रहा हो, या फिर ऊपर से ही धीरे धीरे ट्रेंड इस तरीके का बन सकता है और ऊपर साइडवेज अप ट्रेंड, तो वो एक फ्रेश अप ट्रेंड की तरफ बढ़ सकता है। और दूसरा मैंने आपको बताया कि इस तरीके का एक अप ट्रेंड आया, वहाँ से थोड़ी सी करेक्शन आने की कोशिश हो रही है, पर मार्केट धीरे धीरे ऊपर की साइड मूव कर रहा है। तो कोई भी छोटा सा ब्रेकआउट आएगा, अगर ये कंसोलिडेशन का टाइम काफ़ी ज़्यादा हो चुका है और उसके बाद जैसे ही एक अपसाइड में एक छोटा सा भी ब्रेकआउट मिलता है इसे तो ये ऊपर की तरफ काफ़ी स्पीड से भी जा सकता है। ये चीज़ मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि Silver का जो ट्रेंड है वो बियरिश जोन में यहाँ पर एंटर कर चुका था। उसके बाद इसमें ये ऊपर एक थोड़ा सा एक बाउंस आने की कोशिश हो रही थी, वापस एक करेक्शन हम बनती हुई देख रहे हैं। इसमें अगर इन लेवल्स पे इसने अपने आप को थोड़ी देर भी रोक के रखा तो एक करेक्शन हम कंटिन्यू देख सकते हैं। जो ये ट्रेंड है वो नीचे की तरफ फिर से बना रह सकता है। Silver ऑलरेडी बियरिश जोन में है। अब हम बात करते हैं जिन लेवल्स का हमें ध्यान रखना है। ये छोटे छोटे लेवल्स पे ब्रेकआउट ब्रेकआउट तो नहीं कहूँगा मैं, पर एक रेजिस्टेंस लेवल है जिन्हें मैं आप आपको बताना चाहता हूँ। सबसे पहला ट्वेंटी सेवन डॉलर पे, ट्वेंटी सेवन डॉलर से जस्ट ऊपर, ठीक है, बहुत छोटा सा है, माइनर सा है। इसे हमें कितना कंसिडर करना चाहिए कितना नहीं, ये मंडे के ओपनिंग प्राइसेस के बाद पता चलेगा, ठीक है। उसके ऊपर थोड़ा सा मैं टाइम फ्रेम कम कर देता हूँ। दोस्तों सबसे पहला जो रेजिस्टेंस लेवल है वो ट्वेंटी सेवन पे है हमारा, ठीक है। दूसरा जो हमारा रेजिस्टेंस लेवल पे है वो फिगर ज़रा इसमें शो नहीं हो रही, टाइम फ्रेम फिर से बढ़ाना पड़ेगा। यहाँ पर आ जाते हैं। दूसरा हमारा टाइम फ्रेम है twenty seven point three zero dollar. इसे हम थोड़ा सा इस तरीके से समझ सकते हैं, twenty seven point three zero ऊपर की साइड में जब ब्रेक होगा तो ही इसमें एक अपसाइड मूव आ सकता है। अदरवाइज मार्केट जो है वो twenty seven point three zero के नीचे या तो कंसोलिडेट होता रहेगा, छोटे-छोटे बाउंसेस जो भी आएंगे वो एक अपॉर्चुनिटी होगी हमारे लिए सेल करने की, ठीक है। तो twenty seven point three zero हमारे लिए एक ये है, या फिर शायद इससे ऊपर का प्राइस लेवल रहेगा। इसे एक बार देख लेते हैं कौन सा प्राइस है। आ, ये है twenty seven point four eight, इससे भी थोड़ा सा नीचे, ठीक है, twenty seven point three zero लगभग यहाँ पर। ये प्राइस अगर ब्रेक होता है तो ही इसमें जो ये अपसाइड इस तरीके से अगर कुछ आती है तो इसके ब्रेक होने के बाद ही एक फर्दर एक अपसाइड हम देख सकते हैं। अदरवाइज मार्केट बियरिश जोन में यहाँ से जो सेलिंग है वो कंटिन्यू रहनी चाहिए, ठीक है। और थोड़ा सा टाइम फ्रेम बढ़ा के मैं और एक व्यू आपको देता हूँ। यहाँ पर हम देख सकते हैं, सबसे पहले मैंने आपको बताया ट्वेंटी सेवन, नेक्स्ट मैंने आपको बताया twenty seven point three zero और लास्ट मैंने आपको बताया ट्वेंटी एट। देखिए दोस्तों ट्वेंटी एट अगर ब्रेक होता है तो Silver जो है बहुत स्पीड से ऊपर की साइड में एक फ्रेश हाई बनाने की तरफ बढ़ सकती है। तो ट्वेंटी एट डॉलर का ब्रेक होना एक साइन होगा इस चीज़ का कि Silver में एक ज़बरदस्त तेज़ी आने के संकेत हमें मिल जाएंगे और एक फ्रेश हाई, एक एक नया हाई Silver में लगता हुआ हमें नज़र आएगा। तो इस तरीके का हमारा एक व्यू रह सकता है। डाउन साइड कंटिन्यू है, लेवल्स जिनका आपको ध्यान रखना है, पहला आपको स्टॉप लॉस लेवल 27 पे, दूसरा 27.30, ये आपका वो प्राइस लेवल रहेगा जहां के बाद आपको ना बाइंग करनी है ना सेलिंग करनी है। 27.30 से लेकर 28 डॉलर के बीच में आप कुछ ना करें। यहाँ से अगर एक ब्रेकडाउन आने की फिर से कोशिश होती है तो आप उसका वेट करें। 27.30 के ऊपर सेलिंग और बाइंग दोनों की पोजीशन आपके लिए रिस्की हो सकती है। बाइंग इसलिए नहीं क्योंकि थोड़ी सी ऊपर ये रेजिस्टेंस है, इससे पहले कहाँ पर मार्केट टर्न करेगा ये हम कह नहीं सकते। आपको वेट करना होगा बाइंग के लिए इस लेवल को ब्रेक होने का। ये लेवल ब्रेक होता है 28 डॉलर का, इसके ऊपर जैसे ही मार्केट थोड़ा सा सस्टेन करेगा तो एक फ्रेश एक अपसाइड मूव हम देख सकते हैं। तो दोस्तों ये था मेरा Silver USD पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।